Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 16 सितंबर और 16 सितंबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में इंडोरमन ट्रायथलॉन पूरा करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? पहले भारतीय बन गए हैं, इसलिए इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यह बन गए हैं मयंक वैद्य, जिन्होंने इंडोरमन ट्रायथलॉन प्रतियोगिता पूरी की है। और यह ट्रायथलॉन प्रतियोगिता है क्या, तो इसके बारे में आपको बता दूं, यह विश्व की, ध्यान दीजिए, विश्व की सबसे कठिन प्रतियोगिता है ट्रायथलॉन प्रतियोगिता। इस प्रतियोगिता के बारे में मैं आपको और बता दूं कि इस प्रतियोगिता की जो शुरुआत है वह लंदन के मार्बल आर्च से डोवर के बीच 140 किलोमीटर की दौड़ से होती है और 140 किलोमीटर की दौड़ में जो एथलीट जीतता है उसके बाद उसे कम से कम 33.8 किलोमीटर स्विमिंग करनी होती है। यू कैन इमेजिन 140 किलोमीटर दौड़, फिर उसके बाद 33.8 किलोमीटर स्विमिंग, और फिर इतना ही नहीं, इन दोनों चरणों के पूरे होने के बाद उस व्यक्ति को यानी कि उस एथलीट को 289.7 किलोमीटर की बाइक राइड करनी होती है, तब जाकर यह प्रतियोगिता पूरी होती है। इसलिए इसे कहा जाता है यह दुनिया की सबसे कठिन प्रतियोगिता है। और इसे किसने जीत लिया है? मयंक वैद्य ने। ठीक है, यह पहले भारतीय बने हैं इसलिए इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस राज्य में भारतीय कौशल संस्थान की आधारशिला रखी गई है? तो भारतीय कौशल संस्थान की आधारशिला रखी गई है मुंबई में। और एक चीज, मुंबई में सेबी का मुख्यालय है। मोस्टली बैंकों का मुख्यालय तो मुंबई में आप सभी जानते हैं, लेकिन रिसेंट के एग्जाम में पूछा गया था कि सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो यह मुंबई में ही स्थित है। सेबी यानी कि security exchange board of India, इसकी फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर कौशल की की जा रही है तो आपको मालूम होना चाहिए हमारे कौशल विकास मंत्री कौन है, यानी कि स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर, यह है महेंद्र नाथ पांडे। और इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है, तो महेंद्र नाथ पांडे की कॉन्स्टिट्यूंसी है चंदौली, उत्तर प्रदेश। तो ये भी आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर कौशल की की जा रही है तो आप लोगों को एक करंट से रिलेटेड क्वेश्चन याद आना चाहिए। मैंने आप लोगों को तीन दिन पहले ही बताया था कि विश्व कौशल प्रतियोगिता जो कि इसी वर्ष रूस के कजान में आयोजित की गई थी, और इसी कौशल प्रतियोगिता में श्वेता रतनपुरा ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। और श्वेता रतनपुरा विश्व कौशल प्रतियोगिता में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी, इसलिए इनका नाम मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, श्वेता रतनपुरा। और इन्होंने ग्राफिक डिजाइनिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, तो ये भी आप याद रखिएगा। और एक चीज़, स्किल से आपको और क्या याद आता है? आपको एक ब्रांड एम्बेसडर का नाम भी याद आना चाहिए, स्किल इंडिया मिशन। तो स्किल इंडिया मिशन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? यह है वरुण धवन और अनुष्का शर्मा, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सर्वाधिक छक्के लगाने का क्रिस गेल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो यह रिकॉर्ड तोड़ा गया है क्रिस गेल का, और किसने तोड़ा है? यह रिकॉर्ड तोड़ा है रोहित शर्मा ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्रिस गेल कहाँ के खिलाड़ी हैं? यह है वेस्ट इंडीज़ के। और जो रोहित शर्मा है यह मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं, ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Thailand open international boxing tournament 2019 में गोल्ड मेडल जीतने वाले एकमात्र, ध्यान दीजिए एकमात्र भारतीय मुक्केबाज कौन बने हैं? तो यह एकमात्र भारतीय मुक्केबाज बन गए हैं आशीष कुमार। और बात यहाँ पर थाईलैंड की आई है, तो थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। करेंसी क्या है? बहत। और एक चीज़ ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि सफ़ेद हाथियों की भूमि किसे कहा जाता है? तो सफ़ेद हाथियों की भूमि कहा जाता है थाईलैंड को। और भारत और थाईलैंड के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है? भारत और थाईलैंड के बीच में जो होती है एक्सरसाइज उसका नाम है मैत्री। आपको मैत्री और मित्र शक्ति के बीच में कंफ्यूज नहीं होना है। जो मैत्री एक्सरसाइज है यह भारत और थाईलैंड के बीच होती है, जबकि जो मित्र शक्ति है तो मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच होती है, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब मैं आप लोगों को Online Study Point के मास्टर yearly PDF के बारे में बता देना चाहती हूँ। आप सभी जानते हैं कि 10 सितंबर को हम लोगों ने अपना मास्टर PDF लॉन्च किया था, जिसमें कि नवंबर 2018 से लेकर 7 सितंबर 2019 तक के जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं उसे टॉपिक वाइज कवर कराया गया था, जिसमें कि साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन सेम उसी फॉर्मेट में है जिस फॉर्मेट में आपको पढ़ाया जाता है डिटेलिंग के साथ। और जो बाकी के 700 प्लस क्वेश्चन हैं करंट अफेयर के, वह वन लाइनर फॉर्म में आप लोगों को तैयार कराए गए हैं। तो ये सारे टॉपिक हैं जो कि उस PDF में कवर कराए गए हैं, जो आज फिर से ओपन हो रही है लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैं इस वीडियो के अंत में आप लोगों को उस PDF को Download करने का तरीका बताऊंगी। इसके बाद आप उस PDF को प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी लिंक शाम को छः बजे क्लोज कर दी जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा ब्रांड ओप्पो इंडिया की जगह टीम इंडिया का आधिकारिक प्रायोजक बन गया है? तो यह बन गया है बायजूस। ये न्यूज़ आप लोगों ने ज़रूर सुनी होगी। तो बायजूस के बारे में जान लेते हैं क्योंकि यह अब टीम इंडिया का आधिकारिक प्रायोजक बन गया है। बायजूस आप सभी जानते हैं यह क्या है, तो यह एक लर्निंग ऐप है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 2011 में। और इसकी स्थापना की किसने थी? वाईजू रविंद्रन ने। और वाईजू रविंद्रन ही इसके संस्थापक और सीईओ हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बायजूस का हेडक्वार्टर है बैंगलोर में। और बैंगलोर के बारे में मैंने आप लोगों को कई बार बताया है, अपना ऑफिशियल लोगो लॉन्च करने वाला बैंगलोर भारत का पहला शहर है। और बैंगलोर किसकी राजधानी है? तो बैंगलोर राजधानी है कर्नाटक की। और कर्नाटक के भी हाल ही में मुख्यमंत्री नियुक्त हुए हैं, क्या नाम है उनका? बी एस येदियुरप्पा। और राज्यपाल कौन है? वजुभाई बाला। तो ये भी आप याद रखिएगा। और कुछ समय पहले ही महाराष्ट्र और कर्नाटक दोनों ने ही संयुक्त रूप से कोल्हापुरी चप्पल को जीआई टैग प्रदान किया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन ब्रिटेन में भारतीय मूल के पहली गृह मंत्री बनी है? भारतीय मूल की और पहली गृह मंत्री बन गई है प्रीति पटेल। कहाँ बनी है? ब्रिटेन में। तो ब्रिटेन के बारे में जान लेते हैं। ब्रिटेन की कैपिटल क्या है? ग्रेट ब्रिटेन। और अभी हाल ही में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री भी बने हैं। ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Boris Johnson. और ब्रिटेन की करेंसी का क्या नाम है? ब्रिटेन की करेंसी का नाम है पाउंड स्टर्लिंग। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय लागत लेखाकार संस्थान यानी कि IICT, Indian Institute of Cost Accountants, इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो IICT के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं बलविंदर सिंह। और बात यहाँ हम करें IICT की, तो इसकी स्थापना हुई थी 28 मई उन्नीस सौ उनसठ को। इसका मुख्यालय कहाँ है? कोलकाता में। और कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। और कोलकाता किसकी राजधानी है? कोलकाता राजधानी है पश्चिम बंगाल की। और पश्चिम बंगाल का एक प्रोडक्ट है रसगुल्ला, इसे हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया था। और यदि सबसे पहले जीआई टैग की बात करें तो दार्जिलिंग की चाय को 2004 में, और दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल में ही, इसे जीआई टैग प्रदान किया गया था। और पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट की एक योजना है जो कि काफ़ी चर्चे में है, सेव ग्रीन स्टे क्लीन। यह योजना है जो कि हरियाली को बढ़ावा देने के लिए है और यह पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश के पहले, ध्यान दीजिए पहला है इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देश के पहले ग्रीन फील्ड औद्योगिक स्मार्ट सिटी का उद्घाटन किया है? तो यह उद्घाटन किया गया है महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र में भी कहाँ? तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद में इसका उद्घाटन किया गया है। और औरंगाबाद की स्थापना की किसने थी? औरंगाबाद की स्थापना की गई थी मुगल बादशाह औरंगजेब के द्वारा। और औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। और नासिक यह भी महाराष्ट्र में ही है और यह गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। नागपुर इसे संतरा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और पुणे, पुणे में है आगा खां पैलेस और भारत की रासायनिक प्रयोगशाला भी पुणे में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मैत्री 2019 संयुक्त सैन्य अभ्यास, इसका आयोजन भारत के किस शहर में किया जाएगा? तो यह किया जाएगा मेघालय में। मेघालय के उमरोई में इसका आयोजन किया जाएगा और इसकी शुरुआत आज से ही हो रही है, यानी कि यह चलेगा 16 सितंबर से लेकर 29 सितंबर तक मेघालय के उमरोई में। और मेघालय के ही उमरोई में भारत और चीन के बीच की जो एक्सरसाइज है हैंड इन हैंड, इसका भी आयोजन किया जाएगा। याद रखिएगा आप, बात यहाँ पर मेघालय की आई है तो मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मुख्यमंत्री कौन है? कॉनराड संगमा। और गवर्नर कौन है? तथागत रॉय। तो ये भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसको first class order of Zayed से सम्मानित किया जाएगा? तो यह सम्मानित किए जा चुके हैं और इनका नाम क्या है? नवदीप सिंह पुरी। और यह यूएई में भारत के एम्बेसडर थे और इन्हें ही इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और यदि हम करंट से रिलेट करें तो पवन कपूर को अभी हाल ही में यूएई के अगले एम्बेसडर के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। तो ये दोनों आप नाम याद रखिएगा। और बात यहाँ पर यूएई की आई है तो कुछ समय पहले नरेंद्र मोदी जी भी यूएई की यात्रा पर गए थे और उन्हें जायद मेडल से सम्मानित किया गया था। यूएई की बात आई है तो यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. करेंसी क्या है? दिरहम। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो यूएई के प्रेसिडेंट है खलीफा बिन जयाद अल निहान। तो ये भी आप याद रखिएगा। कल मैंने आप लोगों से पूछा था कौन सी राज्य सरकार भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र यानी कि इंटरनेशनल वुमेन ट्रेड सेंटर स्थापित करेगी? तो यह स्थापित करेगी केरल गवर्नमेंट। आप सभी ने इसका राइट आंसर दिया था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किस क्रिकेटर को राय स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का चांसलर नियुक्त किया गया है? इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और एक चीज़, यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ कमेंट्स शो कर रही हूँ। हमेशा तो Online Study Point को अच्छे कमेंट्स नहीं आते, कुछ आप लोगों के ऐसे भी कमेंट्स आते हैं, तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ, मैं आप लोगों को कुछ सवालों के जवाब देना चाहती हूँ। आप लोगों का कहना है कि हम थर्टी रुपीज़ क्यों ले रहे हैं, तो दोस्तों इसका सिंपल सा जवाब है, मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि विद्या का कोई मोल नहीं होता है, विद्या अमोल होती है, विद्या को तो बेचा जा ही नहीं सकता। हम यहाँ पर तीस रुपये अपनी मेहनत मांग रहे हैं, जो कि रात भर जाग कर, वो भी एक रात नहीं, दो रात नहीं, कई रात जाग कर ये PDF आप लोगों के लिए तैयार की गई है। क्योंकि बहुत दिनों से आप ही लोग की डिमांड थी कि पिछले एक साल का करंट अफेयर तैयार किया जाए। इसे हम वन लाइनर फॉर्म में भी रख सकते थे, लेकिन हमने करंट अफेयर को पूरी डिटेलिंग के साथ लिखा है, जिस डिटेलिंग के साथ आपको Online Study Point की तरफ से पढ़ाया जाता है। तो ये सोचना बिल्कुल गलत है। और बात रही कि आपके पास पैसे नहीं है, तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, Online Study Point की तरफ से मोर देन 500 स्टूडेंट्स को फ्री में PDF प्रोवाइड कराया भी गया है। आपको बिलीव नहीं है तो जिन स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कराया गया है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि आप लोगों को भरोसा हो सके। ऐसा नहीं कि सब कुछ पैसे के लिए किया जा रहा है। आप मार्केट में भी जाएंगे, आप शॉपकीपर से बुक भी खरीदते हैं, आखिर वह भी तो विद्या दे रहा है, लेकिन वह बदले में पैसे लेता है। और मैं बार बार कह रही हूँ, हम यहाँ पर विद्या की कीमत नहीं आंक रहे हैं, हम अपनी मेहनत की कीमत आंक रहे हैं। और यह PDF आप ही लोग के लिए बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकती, लेकिन 90% current affair plus static इस PDF से कवर हो जाता है। और यह Online Study Point का दावा है, यह आप लिख के रख लीजिए। और तब भी आपको लगता है तीस रुपये महंगे हैं तो आप लोगों को कोई भी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, आप चाहें तो नहीं भी लें। बस मैंने आप लोगों को जानकारी दी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आप लिंक पर क्लिक करेंगे, आप लोगों के सामने एक पेज ओपन होगा। आप लोगों को नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस लिखना है। उसके बाद Payment का ऑप्शन आता है। Payment करने के बाद आप लोगों के पास तीस रुपये का एक ऑप्शन आएगा। तीस रुपये का बैलेंस जैसे ही कटता है, आपके उसी साइट में, आपको साइट से एग्जिट नहीं होना है, उसी साइट में Payment सक्सेसफुल का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आप अपनी PDF Download कर सकते हैं। और उसके बाद भी आपकी PDF Download नहीं होती है तो आप लोगों को Online Study Point की एक मेल आईडी है, उसमें मैसेज करना होगा कि आपको PDF नहीं मिला है। Online Study Point की तरफ से आप लोगों के मेल में यह PDF प्रोवाइड कराई जाएगी। और जिन लोगों ने भी थर्टी रुपीज़ पे किए हैं और जिन्हें PDF नहीं मिला है, वैसे तो Online Study Point ने एक एक करके सबको ही PDF प्रोवाइड करा दिया है, और अभी भी जिन्हें नहीं मिला है तो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक मेल बता रही हूँ, उसमें मेल करके आप अपने Payment screen shot के साथ वह मेल भेजिए, हम आप लोगों को PDF प्रोवाइड कराएंगे। तो दोस्तों यह थे 16 सितंबर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया तो स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.